Dot beauty YouTube channel में आप सभी का स्वागत है। आज की Eyebrow threading आप जो देख रहे हैं वो एक 15 एज क्रॉस लेडी की Eyebrow threading बनाने हम जा रहे हैं। तो आज की इस वीडियो में आप लोग देख पाएंगे इनकी Eyebrow threading को। Dot beauty YouTube channel पर टीन एज से हाई एज सभी एज की Eyebrow threading मेल फीमेल की हमारे चैनल पर आपको आगे भी देखने को मिला करेगी। तो अभी तक आपने हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। आगे भी आपको इसी तरह की वीडियोस हमारे चैनल पर मिलती रहा करेगी। तो चलिए फ्रेंड्स, आज हम बात करने वाले हैं यदि 15 एज क्रॉस 50 साल से ऊपर यदि आप किसी की आईब्रो बनाने जा रहे हैं तो आपको क्या-क्या जो है बातें फेस करनी पड़ेगी उनकी Eyebrow threading बनाने में, एंड जो Eyebrow threading बनवा रहे हैं उनको क्या-क्या उनके सामने चीज़ें उन्हें फेस करनी पड़ेगी। इन दोनों ही बातों पे आज इस वीडियो में चर्चा करने वाले हैं। तो चलिए आज की वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो फ्रेंड्स, यहाँ पर सबसे पहले हमने जो है स्ट्रेचिंग का ध्यान रखना है। स्ट्रेचिंग बहुत ही अच्छी करानी है because कि 15 एज क्रॉस फेस के आ, फेस पर जो झुर्रियाँ होती है, जो जो रिंकल्स होते हैं बहुत ज़्यादा जो है फेस पर होते हैं। तो ऐसे में अगर स्ट्रेचिंग अच्छी होगी तो जो हम लोग थ्रेड से हेयर्स निकाल रहे हैं तो हम निकाल पाएंगे। अदरवाइज़ अगर आपने स्किन को लूज़ छोड़ा, ढीला छोड़ा, तो वहाँ पर कट लगने के, स्किन के थ्रेड के अंदर स्किन आने के बहुत ज़्यादा चांस बने रहते हैं। तो मैं आपको रिकमेंड करूँगी कि आप बहुत ही अच्छे से स्ट्रेचिंग रखें और जब threading का जो धागा चलाया जाता है, जो threading थ्रेड का धागा चला रहा है, उसे भी इन बातों का ध्यान रखना चाहिए। अगर आपकी स्किन अच्छे से स्ट्रेच है, खिंची हुई है, वहाँ पर आप अपने थ्रेड के धागे को थोड़ा सा स्मूथली चलाएं और ज़्यादा स्पीड ना रखें because कि तो बहुत ही ध्यान से इस तरह की आईब्रो हमें क्रिएट करनी पड़ती है। तो फ्रेंड्स, आप मुझे इंस्टाग्राम पर भी फॉलो कर सकते हैं। मेरी इंस्टाग्राम की आईडी है dot beauty seven nine, आप मुझे वहाँ पर फॉलो कर सकते हैं। और आप लोगों का बहुत ज़्यादा प्यार और सपोर्ट मिलता है threading आईब्रो की वीडियोस को भी। तो रिक्वेस्ट है आपसे कि आप इस वीडियो को भी बहुत ज़्यादा प्यार और सपोर्ट दीजिएगा। मेरे चैनल पर कोशिश है हर एज की Eyebrow threading को आप लोगों के सामने लाने की और बनाने की, और जो भी कुछ इसमें प्रॉब्लम आती है वो प्रॉब्लम भी मैं आपको बताती चलती हूँ। तो फ्रेंड्स, यहाँ पर जो हमारी सेकंड आईब्रो बनाई जा रही है, सेम प्रोसेस वो ही है बनाने का जो हम और आईब्रोज़ में क्रिएट करते हैं। यहाँ पर सेकंड आईब्रो को अच्छे से स्ट्रेच करा के सारे जो एक्स्ट्रा हेयर्स है उन्हें निकाले जा रहे हैं। और एक्स्ट्रा हेयर्स निकालने के बाद बस हल्की सी आईब्रो के अंदर उनके उन्हें शेप देनी है। तो इसी तरह करके आईब्रो जो है तैयार हो जाती है।
आज की इस वीडियो में कंप्लीट होती है हमारी Eyebrow threading, जिन्हें आप देख सकते हैं। और इनकी आईब्रो कंप्लीट होने के बाद मैं आपको स्ट्रेचिंग करके पास से दिखाना चाहती हूँ। तो लीजिए फ्रेंड्स, इनकी Eyebrow threading आप पास से देख लीजिए। बनाने से पहले इनकी Eyebrow threading दिखने में कुछ इस प्रकार की थी, लेकिन जब बन जाती है तो उसके बाद Eyebrow threading और फेस का लुक भी चेंज हो जाता है। तो यह है मेरी आज की video. Thanks for watching my video. Video पसंद आए तो लाइक शेयर सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा। Thanks for watching my video. Bye bye and take care.